नमस्कार, आप देख रहे हैं NMH NEWS में आपके साथ बबलू किलोरिया। नीमच के समीप स्थित मालखेड़ा से संबंधित दो सड़क हादसे सामने आए हैं, जिसमें मालखेड़ा निवासी एक महिला की दर्दनाक मौत हो गई है। पहला सड़क हादसा जो हुआ है वह छोटी सादड़ी के समीप मलावदा गांव के यहाँ पर हुआ है, जहां पर मालखेड़ा निवासी एक महिला सीताबाई पाटीदार अपनी दो पुत्रियों के साथ छोटी सादड़ी के में शादी समारोह में शामिल होने गई थी। इसी दौरान मलावदा के समीप वह वापस लौट रहे थे तो वह असंतुलित होकर गिर गए, जिसके चलते एक जो ट्रेलर था वह तेज रफ्तार से आ रहा था, जो महिला को कुचलते हुए निकल गया, जिसके चलते महिला की दर्दनाक मौत हो गई है। वहीं स्कूटी पर सवार दो जो पुत्रियां थी वह दूसरी ओर गिरने के चलते सड़क हादसे का शिकार नहीं हुई है, जिसके बाद सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, उन्हें छोटी सादड़ी के शासकीय अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उनके शव को मोर्चरी में रखवाया गया। आज सुबह शव का पोस्टमार्टम कर शव परिजनों के सुपुर्द किया जाएगा। वहीं पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और वहीं बताया जा रहा है कि जो ट्रेलर चालक था वह मौके से फरार हो गया है। वहीं दूसरा सड़क हादसा जो नीमच सिंगोली मार्ग पर मालखेड़ा के समीप हुआ है, जहां एक डैटसन कार जो सड़क के किनारे खड़ी थी तो उसमें एक पीछे से तेज रफ्तार से आती हुई कार थार जो थी वह जा घुसी है, जिसके चलते यह भीषण सड़क हादसा हुआ है। लेकिन इस सड़क हादसे में कोई भी जनहानि नहीं हुई है। वहीं यह जो बताया जा रहा है कि डैटसन कार में अगर पीछे की सीट पर कोई भी व्यक्ति बैठा हुआ होता या कोई भी बैठा हुआ होता तो वह जनहानि हो सकती थी, क्योंकि यह सड़क हादसा बहुत ही भीषण सड़क हादसा था। सूचना मिलते ही सिटी थाने से पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे और जेसीबी की सहायता से जो दोनों कार फंस गई थी उन्हें अलग-अलग कर कर उन्हें जो मुख्य मार्ग पर सड़क जाम हो रही थी उसे चालू करवाया गया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। वहीं जो दोनों सड़क हादसे थे उसमें एक महिला जो मालखेड़ा निवासी थी उसकी दर्दनाक मौत हो गई है, जिसके शव का आज पोस्टमार्टम कर शव परिजनों के सुपुर्द किया जाएगा। जिले से जुड़ी ऐसी तमाम अपडेट पाने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए NMH NEWS.